जहें दोस्तों आज के एक और इस नए वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zero Balance Account के विचे में दोस्तों अगर आप किसी बैक खाते का यूज करते हैं तो आपने Zero Balance Account का नाम ज़रूर सुना होगा लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अच्छे से जानेंगे कि आखर ये Zero Balance Account क्या होता है इस Zero Balance Account में क्या-क्या Facilities, क्या-क्या सुविधाएं आपको दी जाती है और कौन और कैसे इस Zero Balance Account को खुलवा सकता है इसके लिए क्या-क्या Document चाहिए होते हैं तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो Zero Balance Account है इसका पूरा नाम है Zero Balance Bank Saving Account यानि कि ये एक तरह का एक Saving Account होता है दोस्तों ये जो Zero Balance वाला Account होता है इसमें आपको कोई भी Minimum Balance रखने की जरूत नहीं होती है इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि जब भी आप अपना कोई नया Bank खाता खुलवाने जाते हैं तो आपसे एक पैसा यहाँ पर Amount लिया जाता है कि आपको अगर खाता खुलवाना है तो आपको इतना रुपए यहाँ पर Bank को जमाक करने होंगे वो एक हजार हो सकते हैं वो दस हजार भी हो सकते हैं वो Bank to Bank vary करता है अलग-अलग Bank पर depend करता है तो उस समय जो पैसे आपसे लिये जाते हैं वो minimum balance के तोर पर पैसे लिये जाते हैं यानि कि उतने पैसे आपके account में हमेशा रहने चाहिए अगर आप उन पैसों को निकाल लेते हैं तो आपको फिर penalty या charges पे करने होते हैं लेकिन हमारा यह जो zero balance account होता है इसमें हमको खाता खुलवाते समय कोई भी रुपया यहां पर देने की जरुत नहीं होती है यानि कि zero रुपय से आप जो खाता है zero balance account इसको आप खोल सकते हैं अपने लिए और कोई भी charges या penalty इसके लिए आपको नहीं देनी होती है अब दोस्तों बात करें वो कौन-कौन से document है जो कि हमको इस zero balance account के लिए देने होते हैं तो इसमें मुख के तोर पर आपको दो documents देने होते हैं इससे आपका काम हो जाएगा दोस्तों इसी के साथ आपकी उम्र 18 साल से plus होनी चाहिए और आप एक Indian यान एक भारतिय नागरिक होने चाहिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा यह जो हमारा zero balance account है इसमें आप joint zero balance account भी खोल सकते हैं अब दोस्तों बात करें कि इसके अंदर आपको कौन-कौन सी वह सुविधाएं हैं जो कि मिलती हैं अगर आप इस bank account को खोलते हैं तो सबसे पहली सुविधा मिलती है आपको इसके अंदर passbook और checkbook के जो features हैं वह यहां पर आपको मिलते हैं इसके अलावा आपको debit card या फिर ATM card का जो facility है वो भी हाँ पर आपको दी जाती है इसके अलावा दोस्तों इसमें आप net banking भी अपना इस खाते के तहत में use कर पाएंगे इसके अलावा इसके अंदर आप अगर अपने खाते के 6 मंत complete कर लेते हैं खुलवाने से लेकर 6 मेने तक पुरा हो जाता है तो आप इसके बाद overdraft की facility भी यहां से ले सकते हैं इसके अलावा bank में जाकर अपने लिए एक locker facility भी इसके तहत आप ले पाएंगे इसके अलावा RTGS और NEFT जो payment जो transfer हमारी system है उसको भी आप इस bank खाते के तहत यहां पर use में ले सकते हैं तो यह कई सारे features हैं सुविदाएं जो के आपको एक zero balance खाते के तहत यहां पर दी जाती हैं अब दोस्तों हम बात करें इसके अंदर कुछ limits हैं यानि कि कुछ limits पहले से बनाई गई है इस खाते को use करने वाले लोगों के लिए सबसे पहली limit है कि आप इस zero balance account में एक financial year के अंदर सिर्फ एक लाख रुपे तक deposit कर सकते हैं अगर आप इससे जादा का amount इसके अंदर deposit करते हैं तो आपको अपनी complete KYC bank को जाकर करानी होगी और इसको एक normal saving account में बदलना होगा और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका account freeze कर दिया जाएगा तो कहने का मतलब यह है कि एक साल के अंदर सिर्फ एक लाख रुपे का deposit आप इस account के अंदर कर सकते हैं इसके लाब महीने के यानि कि मन्तली जो transaction limit होती है यानि कि जब आप पैसा निकालते हैं उसकी भी एक limit है आप four transactions तक यहाँ पर कर सकते हैं इसके इन्हें में अपने ATM कार्ड के तुरू या फिर debit कार्ड के तुरू निकाल सकते हैं दोस्तों और अची जानकारी भरे वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे इस YouTube चैनल को अभी सब्सक्राइब करें